हेलो गाइज वेलकम वेलकम बैक तो माई योटॉब चैनल आज मैं शेयर करने वाली हूं यह पटाप का दिवाली मेक अप लुक वीडियो बहुत दादा सिंपल है एकडम सोबर है और डंगरी मेक अप लुक भी है यह और गाइज आपको जैसे की थमनेल सी तो पता ही चली गया होगा कि सारे प्रोडेक्ट अंडर हंड्रेड रुपीज है तो मेक अप सूपर डूपर अफोडेबल होने वाला है एकडम बॉम भी होने वाला है तो वीडियो को लाइक कर देना चैनल को सब्सक्राइब कर देना तो गाइज बिदाउट स्वाजादू लेट्स गेट सारेट विद वीडियो को जो गाइज स्टार्ट करते हैं मेक अप सबसे पाले हम यूज करने वाले है अपना टोनर तो टोनर के लिए हाँ पर में यूज करने वाली हूं अंडर हंड्रेड रुपीज मेरे पास है आयू का स्किन टोनर जो कि आल स्किन टैप के लिए यह सबसे अच्छी बात है इसकी और इसका प्राइज है 50 रुपीज या आपको ओलाइन भी अवेबल है तो मैं इसको यूज करने वाली हूं कि अप्राइब के पार यूज करें गे मॉश्राइजर तो उसके लिए में यूज करें निव्या का सॉप्ट लाइफ मॉश्राइजर तो याज जैसे कि हम टीनेज एं तो हमें प्राइमर की थिरूरत नहीं है क्योंकि हमारे इतने जादा पॉस्स नहीं होते हैं तो मैं यहां पर यूज कर गाज्चली का ऐलोवेरड जोएल इसको आज हम प्राइमर भी यूज कर सकते हैं अधर हमारे अरे हिसाब से ठीक है तो गाइज जैसे के हम फांडेशन के इतनी ज़रूरत में अगर हमारे जादर डाग स्पोर्ट नहीं है या जादर हमें कवर अपने ही करना है थोड़ा लाइट अप साही मेक अप रहतना है तो यहाँ पर मैं यूज करें हुए ओन्स वाइट ब्यूटी बीबी प्लस क्रीम जिसमें मेरा शेड है जीरो वांड ओरिजनल इसमें आपको दो शेड अवेबल हैं एक है मीडियम और एक है ओरिजनल आप यहाँ पर देख सकते हो तो मीडियम थोड़ी डिस्क स्किन टोन के है और ओरिजनल मीडियम से फेयर स्किन टोन के लिए है तो मेरा वाला शेड है ओरिजनल आप अपनी स्किन टोन के साब से ले सकते हैं कि अवेबल है अवेबल आप अवेबल हैं कर दो कि का इस मैं यूज कर रही हूं अपने फिस से बेबी क्रीम अपनी एज़ा कंसीलर डाक सकल्स को थोड़ा सा हाइट करने के लिए एंटी जोन को थोड़ा सा हाइलाइट करने के लिए भी सो गाइस मेरी आवाज आपको थोड़ी अजीब सी लग रही होगी क्योंकि मुझे हो चुका है कोल्ड एंड मैं सुच रही थी बार में वह इस ओवर कर लूँगी बट फिर मुझे ये वीडियो कल पोस्ट भी करनी है तो दत्वाय मुझे अभी करना पड़ेगा तो यह इसको को मैं अच्छे से एक सपंज की है से ब्लेंड कर लूँगी अगर आप कंफोर्टेबल नहीं है तो आप ब्रश के हैं से भी कर सकते हैं अपनी बीस को सेट करने के लिए हां यूज करें वह बहुंत पाउडर आप जाहे तो कोई भी बीस को सेट कर लोँगे एंड आपकी एक इस फिर ने कर देखा ले तो यह एक नम परफेक्ट आप प्रक्ट अब प्लकुल भी मेकप निया तब आप इस मेकप को कर सकते हो बस लाइनर आप स्किप कर देना क्यूंकि हो सकता है आप लाइनर में कड़ गड़ कर दो थोड़ी बहुत तो अपने बेस को मैं सेट कर दूग कि मैं आईबरोग पैंसल कित्नी कम यूज़ करती हूँ बहुत ज़ादा कम यूज़ कर देखा लेकिस अंडर उपीज करना था को मैं इसलिए इसको कह строг कर दोगे अच्छे से आपका लुक मिलेगा तो मैने एक अक च्च्छा कोब कर लोगे तो इक्तम सेट हो जाएंगे आपके आइबो तो मेरे को एक आइब लो थोड़ी डाफ लग दीटी तो एक थोड़ी लाइब तो उसके लिए हमें क्या करना है थोड़ी पाउडर ले आपने हाथ पर अपने स्पूली पर लेकर अपनी आइब लोगा आपको कॉम कि मेरे को बहुत ज्यादा है रहा है यार इस जैसे कि आपको पता है टीनेज की तो आइब्रो बनी नहीं होती तो मेरी भी आइब्रोस बनी हुई नहीं है तो इनको एकदम फाइन लुक देने के लिए हम तोड़ास अपनी आइब्रोस को इस तरीके से हाइलाइट कर लेंग जिससे के हमारी आइब्रो अगर आप थोड़ा दूर से देखोगे तो एकदम बनी हुई लगेंगी मतलब फोटो वगेरा में एकदम आपके आइब्रोस परफेक्ट आएंगी अन अच्छे से ब्लेंट कर लूँगी उसको उसके बाद मैं अपनी लिप्स्रिक को ही ऐस आई तो थोड़ा बहुत तो कर सकते हो ना यार जब आप समाल लेते तो इतना हो जाता है ठीक है आप थोड़ी सी बार्गिनिंग अच्छे से कर लो तो हो जाएगा आपका अंडर हंडर रुपीज अच्छे से मेकप उसके बाद में एक ब्लेंडिक ब्रश की हैल्प से अपनी ल बहुत पत्ली सी विंग मैंने ड्रो करिया और पीछे से कोई भी आवाज आ रही है उसके लिए सौरी क्योंकि मेरी हालत अभी इतनी अच्छी नहीं है कि मैं फिर से वोईस ओवर करूँ और मेरे को कॉल्ड हो रहा है और प्लीज सौरी और आपको पता हिए करवा चोथ में बहुत जादा पालर्स पर भीड रहती है तो मैं पालर में काम करके आई है और बजरे आठ अभी थोड़ा सा मुझे रेस्ट मिल रहा है तो मैं इसमें वोईस ओवर करी इसलिए मिरी आवाज इतनी ठकी सी और भारी सी हो रही है ठीक है तो अच्छे जबनी आइलेश को मैं क कर लोगे अगर आपने करवा चोट में कब लोग नहीं देखा तो यार उसे भी चेक आउट कर लो अपनी मम्मी को इस बार करना है ठान लो यह बाद उसके बार में यूज करें हाँ पर कलराट का मस्कारा यह अंडर हंडर्ड रुपीज है साहर प्रोडेक्ट जैसे कि मैंने आपको बताया यार पता नहीं तुमीं वैग्डाउंड में वास क्यों आ रही है और मेरी नोजी भी आ रही है तो अब मैं हापर यूज करें ऐसा पार के ब्लशर किट कुछ लोग तो कहेंगे मैंने चीट कर लिया बट अगर आपका हिसाब लगाते हो तो आपको ना 50 ब्लशर आप लेतसे को लिए हैं तो मैं लगा लूगी है और आपको लगता है मैं चीट करह रही हूं दया सकतते हैं तो अपने लिप्स्स्टिक से भी ब्लुखयर लेशे लगा सकते हो तो अन्र हंडेंड रुपीज आपको ब्लशर वैसे मिल जाएंगे भ्लू रॉह व gonty पास इतने प्रोडेक्ट नहीं होते हैं तो इसले मैं आपको बता रही है अगर आपके बास ब्रेश रही है तो कोई बात नहीं ज्याद स्रेस लेने के कोई बात निया उसके बात में यूज करें आप ब्लू हैवन का क्रिस्टल लिबा एंड इसको में अपने टी जोन पर भी एप्लाइटर तो कि ऑजो सफार का है लाइटर वोटना बोम हाइलाइटर नियों थीजिए अधिक ठीक हाई लाइटर है एंड यह मैंने वीडियो आज ही शूट करी थी सुबह के टाइम में सुबह पालना में कस्टूमर आने लगे वीडियो शूट करी तो समूजा ऐसे द लिट को हाइलाइट करने के लिए छोटू सब्रश अगर आपको हाइलाइटर ऐसा रखते हैं कि 100 रुपीज का नहीं मिल सकता तो मैं आपको बता दू 20 20 रुपीज के एक सिंगल आईशेडव आपको मिल चाहेंगे एजी ली एंड उसमें आप शिल्वर शेड ले सकते हैं हाइलाइटर की तरह बहुत अच्छे तरीकी से वर्क करता है उसके बाद में फिर से अपनी हुडा ब्यूटी जो कि रियल हुडा ब्यूटी नहीं है ड्यूब है क्योंकि अंडर्ड रुपीज की मुझे मिली है तो पकी सी बात है रियल तो है नहीं ठीक है तो कैमर देना कि में ड्यू प्रोडेक्ट यूज करती हूं कि मुझे लिप्स्टिक अधिकतर ऐसे कलर में पसंद आती है उसके बाद हलका सा बीवी पाउडर में लेकर फिर से पूरे बेस को सेट कर दूंगी क्योंकि थोड़ा सा ओईल आ जाता है करते करते हैं में मेकप फिक्सर नहीं यू पिंक कलर की डांगरी है जो कि बहुत अच्छी लगती है आप देख सकते हो एंड यह है मेरी दिवाली की ड्रेस सो आई होप यूप यूज इंजो इस वीडियो लव यू टेकल बाई बाई